वेलकम तो प्यूर कुकिंग इस वीडियो में मैं हैदरबादी शादियों वाला लच्छा पराठा की रेसिपी शेयर कर रही हूं देख सकते हैं आप यह पराठा कितना पर्फेक्ट बना है तो चलिए बनाना शुकरते हैं यह मज़ेदार सा खुश्बोदार लच्छा पराठ बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया है दो कप मैदा आप चाहें तो आटे से भी बना सकते हैं लेकिन ट्रेडिशनली मेल अच्छा पराठा मैदे से बनाया जाता है तो इसलिए मैं भी मैदा ही उस कर रहें इस मैट करेंगे थोड़ा सा नमक वन टीस्पून के जितनी शक् पॉडर कॉटर टीस्पून सॉफ का पॉडर और दो पिंच है नट में गयाने के जैफल का पॉडर यह तीनों चीज़े जरूर दालने इससे बहुत ही हुश्बोदार पराठा बनता है और सॉफ की वज़े से यह डिजिशन में भी हल्प करेगा अब हम इसमें अट करेंगे यह पराठा बहुत ही खुश्बोदार मज़ेदार और रिच भनेगा अब हम थोड़ा थोड़ा पाली आट करके एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे थोड़ा सा ओइल लास्ट में फिर से अट कर रही हूं और इसको अच्छे से गून लेंगे जैसे मैंने कहा यह पराठा है तो पराठे का डो जो होता है वो सॉफ्ट होता है तो जैसे आप रोटी बनाते है उससे हलका सा लाइट इसको आप लूस नीड करें आटे को और यह जैसे ही एकटा हो जाएगा हम इसको इस तरह से गोल कर देंगे और रेस्ट करने के लिए रग देंगे एक बीसे पचीस मि अधे गंटे के बाद में हम इसको फिर से नीड करेंगे अच्छे से हाथों की मदद से इसको आप गूनते जाएगे आटे को इतना गूनना है कि यह बिल्कुल सॉफ्ट सिल्की सा डो रेडी हो जाए इस तरह से यह देखे अब हम इसके पोशन्स बना लेंगे तो मैंने यहाँ पे छे पोशन्स लिए हैं दो कप में छे पराटे बने हैं तो उसके हिसाब से मैंने छे पेड़े बना लिए हैं तो पहले इस तरह से हम इसके पोशन्स बना लेंगे थोड़ा सा ओईल अप्लाई कर रही हूं मैं और इ इतना बेलना है कि यह बिल्कुल पेपर थिन हो जाए यह रोटी तो अभी आपको इसके शेप की फिकर करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम इसको फिर से बेलेंगे तो इसको इस तरह से मैंने बहुत बड़ा सा बेल लिया है इस पर अच्छे से ऐल अपलाई कर देंगे तो वन इसके लच्छे बड़े हो जाएंगे और बहुत अच्छे से यह लच्छेदार पराटा बनेगा इसको एक साथ से एसेंबल करके टक कर दीजिए बीच में और इस तरह से पेड़ा बना लीजिए अब इसी तरह से हम सारे पेड़े बना के रेड़ी कर लेंगे तो अब हमने बना लिए इसको कमस कम 15-20 मिनिट के लिए साइड में रख दीजिए ताकि जो लेर से अच्छे से से सेटल हो जाए और पडारा पने में आसानी हो जाए अब 20 मिनिट के बाद में मैं इसको ले रही हूं एक पेड़े को और इस तरह से बड़ा कर रही हूं क्योंकि अल्रेड बना लेकर अगे बड़ाना है लेकिन अगर आप जिस तरह से मैंने सारी आपको टिप शेयर किये उस तरह से आप आटा बनाएंगे और पेड़ा बनाएंगे तो इसी तरह से आपका भी पेड़ा आगे बढ़ जाएगा आपको बेलने की जरूरत नहीं होगी तोड़ी से अगरों के नॉन स्टिक पैन पे ताके यह चीपके नहीं यह डॉन स्टिक तवा है बहुत अच्छी कॉलेटी का तो यह देखे मैंने अच्छे से इसको गरम कर लिया था तवे को अब हम इस पे पराटा सेखेंगे पराटा जो होता है वह बहुत ही धीमी आंच पे धीमी लो फ्लेम पे इसको बहुत ही देर तक आपने सेखना होता है क्योंकि इसमें बहुत सारे लियर्स होती है तो इसको हमने जली-जली नहीं करना है बलके अराम-अराम से इसको आपने सेखते जाना है एक साइट डालने के 20-25 से के बाद में हम इसको फ्लिप करेंगे और दूसरी स इसको बहुत से जलेंगे और जैसे ही इसकी एक साइट अच्छे से गोल्डन हो गई है मैंने फिर से इसको आपने किया है और दूसरी साइट भी सेख लिया यह देखिए तो बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार पराटा बनके तयार होता है तो अब मैं सारे पराटे इसी तरह से सेख लूँगे ये देखिए मैं आपको नस्दीक से भी बताती हूँ कि कितनी अच्छी तरीखे से ये पराटा सेख कर रेडी हो गया है थोड़ा सा टाइम लगाके अराम अराम से इन पराटों को सेख लीजिए इस तरह से क्रिस्पी होने तक तो बहुत ही मज़ेदार लच्छा पराटा बनके तयार है आप इसको किसे भी टाइप की ग्रेवी के साथ में जैसे चिकन, मटन, पनीर की ग्रेवी के साथ में सर्फ कर सकते हैं बहुत ही मज़िदार और खुश्पुदार ये पराटा बनता है तो चलिए पराटे को अब हम सर्फ कर देंगे यह देखे कितना मज़ेदार और कितना फ्लेकी और लेड पराटा बनकर तयार है मज़ेदार सा इसको आप गर्मा गरम सर्फ कीजिए थंडे हो जाएंगे पराटे तो उतने मज़ेदार नहीं लगते यह देखे यहां पर मैं आपको खोल कर बता रही हूं कि अंदर तक पराटा कितना अच्छे से पका है और इसकी लियर्स जो है वो कितनी अरसान इसे खुल रही है तो हैदराबादी शादियों वाले इस लच्छे पराटे की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिए शेर किजिए अपने ऐसे फैमली और फ्रेंड से जिनको लच्छा पराटे की रेसिपी अच्छी लगेगी और सब्सक्राइब किजिए मेरे चैनल प्यूर कुकिंग को ऐसे ही यूसफूल वीडियो के लिए ठैंक्स फॉर वाचिंग